नमस्ते, Radhe Radhe, hello everyone, welcome to our channel Bioverse the universe of biology. तो आपका जो zoology BSc 6th semester का पेपर सेकंड है, जिसमें कि Ecology का पार्ट है। Ecology एज आपके तो दोनों में है, zoology as well as botany के सेकंड पेपर में, लेकिन जो zoology का सेकंड पार्ट है उसमें population ecology and community ecology दो चीज़ें क्या है, एक्स्ट्रा हैं। तो आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो आपका पढ़ने वाले हैं कम्युनिटी Ecology का पार्ट, जो कि आपका होने वाला है स्पीसीज रिचनेस। ठीक है, इसके पहले कम्युनिटी Ecology में हमने क्या पढ़ा था, उसके कैरेक्टरिस्टिक के बारे में कि क्या क्या उसमें कैरेक्टर पाए जाते हैं, और उसके कैरेक्टर में हमने स्पीसीज रिचनेस के बारे में पढ़ा था। आज इसी को थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, ज़्यादा बड़ा लेक्चर नहीं होगा क्योंकि ये बहुत छोटा टॉपिक है। ठीक है, स्पीसीज रिचनेस क्या होता है इसको जानेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए मैं इसको समझाने के लिए आप एक डायग्राम यूज़ करती हूँ, वहाँ आप समझ पाएंगे बहुत अच्छे से। ये एक डायग्राम है, ठीक है, यहाँ दो चीज़ें दी गई हैं, इसको समझाने के लिए मुझे ये दोनों चीज़ें लेनी पड़ी हैं, species abundance and species richness. Richness का मतलब होता है हमारे Ecology में वेराइटी से, ठीक है, वेराइटी से, variety in number of species. ठीक है, अब देख सकते हैं आप, यहाँ आप दो डायग्राम देख रहे होंगे। अबंडेंस की अगर हम बात करें तो यहाँ आपको सिर्फ और सिर्फ एक स्पीसीज दिख रही होगी जो कि होगी प्लांट की। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, मैं मार्क कर रही हूँ, ये सिर्फ आपको प्लांट की स्पीसीज दिख रही होगी। ठीक, और अगर यहीं यहाँ पर 17 इंडिविजुअल हैं, 17 लोग हैं, रिचनेस की अगर बात करें तो क्या होता है, ज़्यादा होना। लेकिन हम किसके कंटेक्स्ट में पढ़ रहे हैं, Ecology के कंटेक्स्ट में, तो वहाँ पे रिचनेस का मतलब होगा कि वेराइटी का ज़्यादा होना। अब यहाँ आप देखेंगे तो आपको यहाँ क्या होंगे, 6 स्पीसीज दिखेंगी, केवल 6 स्पीसीज दिखेंगी, और total number of species within a given area, यहाँ पर total, total number of species दिखेंगी। तो यहाँ क्या है, यहाँ रिचनेस ज़्यादा है क्या स्पीसीज की। यहाँ अबंडेंस में क्या है, यहाँ अबंडेंस तब कहा जाता है, अबंडेंस भी आपको पढ़ना मैं आगे पढ़ाऊंगी। तो अबंडेंस की अगर बात की जाएगी मतलब कोई एक स्पीसीज जो बहुत ज़्यादा मात्रा में है उसे हम कह देंगे अबंडेंस। लेकिन जब हम रिचनेस की बात करेंगे, स्पीसीज के रिचनेस की बात करेंगे, स्पीसीज आपको पता है इंडिविजुअल सिंगल को कहते हैं, तो यहाँ पे 7 स्पीसीज हैं, देख सकते हैं आप, टैमार्क है, जैक पाइन है, वाइट टेल डियर है, वुल्फ है, रैकून है, अमेरिकन रॉबिन है। ये देख सकते हैं अमेरिकन रॉबिन, और ये आपके हो गए वुल्फ्स हो गए यहाँ पे, ठीक है, ये आपका रकून हो गया, यहाँ भी रकून पाया जा रहा है, ये आपके यहाँ पे वाइट टेल्ड डियर हो गए, ठीक है, ये आपका जैक पाइन हो गए छोटे प्लांट, और बड़े प्लांट टैमार्क या लैरिक्स लेरिसिना है, ठीक है। तो ये एक रिप्रेजेंटेशन है, तो यहाँ से आपको समझ में आ जाएगा कि एक्चुअली स्पीसीज रिचनेस का मतलब क्या होता है। स्पीसीज रिचनेस का मतलब होता है, इससे रिलेटेड मैं आपको क्वेश्चन भी करा दूंगी लास्ट में एक दो, ताकि आपको आइडिया लग जाए। स्पीसीज रिचनेस का मतलब होता है कि वो इस कोई किसी पॉपुलेशन में कितने नंबर ऑफ स्पीसीज पाई जा रही है, कितने टाइप ऑफ स्पीसीज की पाई जा रही है, ठीक है।
तो उसे हम कहेंगे कि स्पीसीज की रिचनेस कितनी है। अब थोड़ा सा हम इसको समझेंगे टॉपिक को। स्पीसीज रिचनेस क्या होता है, ये नंबर होता है स्पीसीज का किसी कम्युनिटी में या इकोलॉजिकल हैबिटेट में या लैंडस्केप या लैंडस्केप में, जो काउंट करता है different species represent the species richness. Different different कितनी स्पीसीज पाई जा रही हैं उसी का रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, स्पीसीज रिचनेस होता है। It does not about the species abundance और रिलेटिव स्पीसीज अबंडेंस। ये आप पढ़ेंगे डिटेल में अबंडेंस, मतलब ये आपको रिलेटिव या स्पीसीज के अबंडेंस के बारे में नहीं बता रहा है कि जो आपका अल्पाइन है वो बहुत कितने ज़्यादा मात्रा में, नहीं, सारी स्पीसीज को ओवरऑल बता रहा है कि कितने पाए जा रहे हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे बीटल्स को हम काउंट करते हैं एक पिटफॉल ट्रैप से, तो ये क्या हो गया, ये स्पीसीज अबंडेंस की बात हो गई। Sample heterogeneity and the number of species influence the species richness, ठीक है। कोई आप सैंपल लेते हैं, जैसे मान लीजिए किसी चीज का पॉपुलेशन है, यहाँ से आप एक सैंपल उठाइए, इसमें जितनी ज्यादा हेट्रोजेनिसिटी, सॉरी हेट्रोजेनिटी मतलब जितने different different number of species पाए जाएँगे, ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, स्पीसीज रिचनेस को, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट कर रहा है, if the sample are collected from different environment and habitats then the collected data is higher for species richness. अगर क्या है सैंपल जो है, जो आप कलेक्ट कर रहे हैं सैंपल, ये एक पॉपुलेशन, दूसरी पॉपुलेशन, तीसरी, इन तीनों जगहों से आप एक एक सैंपल उठा रहे हैं, ठीक है। मतलब सैंपल मतलब क्या, प्लांट्स, एनिमल्स, कुछ सैंपल उठा रहे हैं, तो ये जो डिफरेंट डिफरेंट एनवायरनमेंट से आप डेटा कलेक्ट करेंगे तो यहाँ क्या देखा जाएगा, जो आप एक कलेक्ट करेंगे एक डेटा, यहाँ पे स्पीसीज रिचनेस हायर होगी कंपैरिजन टू इसके, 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 क्योंकि आपने तीन जगहों से डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी को कलेक्ट किया है, ठीक है। Collection of data from different environment is, uh, represent higher species richness, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। Thus, sampling should be performed on large areas as the more heterogeneous environment prevails and large size of population. इस वजह से हमको सैम्पलिंग बड़े एरिया पे परफॉर्म करना चाहिए जहां हमें क्या होगा, बहुत ज़्यादा हेट्रोजीनस, हेट्रोजीनस का मतलब होता है डिफरेंट डिफरेंट काइंड के विषम, ठीक है। जितना ज़्यादा हेट्रोजीनस एनवायरनमेंट होगा, जैसे एग्जांपल मैंने लिया था कि मेरे घर में अगर दस लोग रह रहे हैं और दस लोग डिफरेंट टाइप के जॉब्स कर रहे हैं, ठीक है, तो हमारे यहाँ हेट्रोजेनिसिटी क्या होगी, ज़्यादा पाई जाएगी। या आप इसको अपने एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं। स्पीसीज रिचनेस क्या होता है, हेल्प करता है assessing the conservation values of landscape और हैबिटेट बाय रिलेटिव कंपैरिजन। ये कोई इन्वायरमेंट, अ, हैबिटेट है, इसमें डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज पाई जा रही है, ठीक है। और जब आप इनमें स्पीसीज रिचनेस को क्या करेंगे, एसेस करेंगे, देखेंगे, तो आप उनके कंजर्वेशन वैल्यू को भी समझेंगे। जैसे Although it does not consider the type of species, ये टाइप ऑफ स्पीसीज के बारे में तो नहीं बताता, लेकिन but areas with rare species have higher conservation. मान लीजिए कोई ऐसा एरिया है, आप क्या कर रहे हैं, स्पीसीज की सैम्पलिंग कर रहे हैं, आपने देखा कोई ऐसा एरिया जहाँ रेयर स्पीसीज पाई जा रही है, ठीक है, मतलब वो एक्सटिंक्ट होने वाली है, वो एंडेंजर्ड है, वो वल्नरेबल है, कुछ भी हो सकती है, तो आप क्या करेंगे, उसको हाई प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेंगे, उसके कंजर्वेशन की, अ, हम चिंता करेंगे, संरक्षण करेंगे उसका। Values the same number of species which are community commonly found, और जो कॉमनली फाउंड होंगी, जो कॉमनली पाए जाएँगे, उनकी, उनके ऊपर हम उतना ध्यान नहीं देंगे, अ, क्योंकि वो हैं। हम क्या करते हैं, रेयर चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, क्योंकि वो अगर वो एक्सटिंक्ट हो गई तो दोबारा आप उसे, जो भी नेचुरल चीज़ें हैं वो क्या होती हैं, रिन्यूएबल नहीं होती हैं, आप उसे फिर से बना नहीं सकते हैं, ठीक है। अगर कोई बर्ड एक्सटिंक्ट हो गई है तो आप उस बर्ड को फिर से बना नहीं सकते जब तक अगर आपने उसके जीन्स को अगर कलेक्ट कर लिया है तो आप उस नए हाइब्रिडाइजेशन से बना सकते हैं, फिर भी एग्जैक्ट कॉपी आप नेचर की नहीं बना सकते हैं, ठीक है। स्पीसीज रिचनेस, होप अब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि स्पीसीज रिचनेस क्या होता है, और अबंडेंस भी आपको समझ में आ गया होगा कि अबंडेंस क्या होता है। यहाँ से जब मैं आपको आगे अबंडेंस पढ़ाऊंगी तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। चलिए मैं एक दो क्वेश्चन करा देती हूँ आपको यहीं से। जैसे कि आपसे कुछ इस तरीके का क्वेश्चन पूछ सकता है, ये दे देगा आपका डैश यहाँ पे दे दिया है, is defined as the number of species represented in a specific region, landscape और इकोलॉजिकल कम्युनिटी। तो जो मैंने आपको डेफिनेशन दिया डायरेक्ट वही चीज उठा के दी गई है कि नंबर ऑफ स्पीसीज को बताता है, डिफरेंट नंबर ऑफ स्पीसीज को बताता है एक किसी स्पेसिफिक कम्युनिटी में, तो उसे हम क्या कहते हैं, स्पीसीज रिचनेस। को एवोल्यूशन का मतलब साथ साथ में क्या हो, एवोल्यूशन हो किसी स्पीसीज का, ये स्पीसीज वन स्पीसीज टू, इनका एवोल्यूशन साथ साथ में। कॉमेंसलिज्म का मतलब आप जानते हैं एक स्पीसीज को बेनिफिट होगा दूसरे को बेनिफिट नहीं होगा। मैं आपको इंटरेक्शन पढ़ाऊंगी, कम्युनिटी Ecology का ही पार्ट है। देन पॉपुलेशन डेंसिटी का मतलब जानते ही हैं आपकी पॉपुलेशन की डेंसिटी के बारे में बताता। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, ये थोड़ा ब्लर है लेकिन इसको समझने की कोशिश करिएगा। A count of the number of species in a given habitat in is an index, ठीक है। तो किसी भी क्या करते हैं आप, काउंट करते हैं नंबर को इंडेक्स के फॉर्म में, ठीक है, तो उसे हम क्या कहते हैं, स्पीसीज रिचनेस कहेंगे, ठीक है। तो ये आपके कुछ एक क्वेश्चन थे जो आपके रिलेटेड थे स्पीसीज रिचनेस से, मैंने करवा दिए किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, या आपसे यहीं से स्टेटमेंट फॉर्म में पूछ सकते हैं, डायग्राम से मैंने आपको समझा दिया। आप चाहें तो अगर स्पीसीज रिचनेस शॉर्ट टॉपिक पे लिखने को आपको आता है तो आप क्या करेंगे, खूब अच्छा सा तीन चार स्टेटमेंट के बारे में लिख लेंगे, फिफ्टी वर्ड हंड्रेड वर्ड, और डायग्राम बना के आप दिखा सकते हैं। क्या करेंगे आप, इस तरीके का दो डायग्राम दिखाइएगा, एक जगह लिख दीजिएगा अबंडेंस, ठीक है, और दूसरी जगह स्पीसीज रिचनेस लिख दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे आप क्या करेंगे, एक, कोई एक स्पीसीज ऐसे लायन लिख दीजिएगा या प्लांट, इसको स्पीसीज वन बना दीजिएगा और दो चार और स्पीसीज का नाम लाइक ट्री, ठीक है, लाइक, डॉग, ऐसे लिख दीजिएगा, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, अबंडेंस में केवल वन वन ऐसे फिल कर दीजिएगा, ठीक है। ये मैं एक ट्रिक बता रही हूँ आपको, आपके एग्जाम के प्रेजेंटेशन से अच्छा होगा, ठीक है। इस तरीके से ट्रिक बना देंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ अबंडेंस की बात कर रही है, करी जा रही है। और जब रिचनेस की बात की जाएगी तो आप यहाँ वन टू थ्री फोर जितने भी नंबर ऑफ स्पीसीज आपने लिखे हैं तो आप बता, इसको बता दीजिएगा, बना दीजिएगा। तो ये इस तरीके से आपका एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन भी हो जाएगा, टीचर को बहुत अच्छा लगेगा, उसको लगेगा कि आपने इसे समझा है, ठीक है। स्टेटमेंट्स पे ज़्यादा लोग, अगर आपने एक डायग्राम दे दिया और स्टेटमेंट ही दे दिया तो वो टीचर पे, टीचर पे उसका अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है। स्टेटमेंट में एमसीक्यू में पूछ रहा है तो अगर आपको नॉलेज है इस तरीके से तो भी आप बता लेंगे। वर्ड्स का खेल अगर थोड़ा बहुत कर देगा तो भी, अगर आपने इसे डिटेल से पढ़ा है जो मैंने पढ़ाया है तो भी आप बहुत अच्छे से क्वेश्चन कर लेंगे। तो आज के इस सीरीज़ में बस इतना ही, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे अबंडेंस के बारे में।